फ्रेंड, जैसे कि HEALTH INNING चैनल स्वास्थ्य से जुड़ी हुई विभिन्न प्रकार सभी प्रकार की जानकारियाँ उपलब्ध कराने की पूरी कोशिश करता है। तो फ्रेंड, HEALTH INNING चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। फ्रेंड, अगर आप बीमार भी हैं तो आपको अपना करेज इकट्ठा करके पूरे साहस के साथ अपनी लाइफ को अच्छा बनाने का प्रयास करने में हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे, तो इसलिए चैनल के साथ ज़रूर जुड़ें। तो चलिए फ्रेंड, हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं। जब किडनी अपना फिल्ट्रेशन का कार्य करना बंद कर देती है तो ऐसी अवस्था में डॉक्टर्स आपको ट्रांसप्लांट या डायलिसिस करने की सलाह देते हैं। तो फ्रेंड, ट्रांसप्लांट जब भी होगा जब आपके पास कोई डोनर होगा, लेकिन डायलिसिस आप करवा सकते हैं। तो डायलिसिस करवाने के लिए आपको पहले कैथेटर आपके गले में डाली जाती है, वहाँ से आपके शुरू के एक महीने तक डायलिसिस होते हैं। फिर आपका जो fistula होता है वहाँ आपके हाथ पे ये fistula बनाया जाता है, यहाँ पे हाथ पे किसी भी हाथ पे बना दिया जाता है fistula. तो आपके इस फिस्टुले से आपके हाथ में नीडल लगा करके डायलिसिस किया जाता है, जिससे एक इनपुट और आउटपुट पाइप जाता है आपका ब्लड लेकर के डायलाइजर तक, और वो डायलाइजर में ब्लड फिल्टर होके वापस आपको इनपुट हो जाता है, आपको चढ़ा दिया जाता है। तो फ्रेंड, जो ये आपका fistula होता है इसकी बहुत अहमियत होती है और इसकी केयर करना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर आप इसकी सही से केयर नहीं करेंगे तो ये आपकी जान भी ले सकता है। क्योंकि अगर आपका fistula ख़राब हो जाएगा तो फ्रेंड आपके डायलिसिस बंद हो जाएंगे। आपको फिस्टुले की बहुत केयर करनी होती है। fistula ही आपकी लाइफ के लिए अभी बहुत अहम भूमिका निभा रहा है। फ्रेंड, फिस्टुले से ही आपका डायलिसिस हो रहा है, फिस्टुले की वजह से ही आपके हाथ से डायलिसिस अच्छे से हो पा रहा है और एक अभी आप सही लाइफ जी रहे हैं। अगर बाई चांस आपका fistula ख़राब हो जाता है तो आपके साथ बहुत सारी परेशानियां उत्पन्न हो जाएंगी। आपको इमरजेंसी में जाना पड़ेगा और आपके गले में कैथेटर डाला जाएगा या परमा केयर डाला जाएगा, उसके बाद फिर से आपका fistula बनाया जाएगा। तो फ्रेंड, एक लंबा प्रोसेस हो जाएगा और आप बहुत ज़्यादा तकलीफ झेलेंगे। ऐसे में फ्रेंड, बहुत से पेशेंट होते हैं जो सर्वाइव भी नहीं कर पाते हैं, fistula ख़राब हो जाता है, उनका fistula दोबारा नहीं बन पाता है। तो फ्रेंड, ऐसी अवस्था ना आए, इससे अच्छा है कि आप फिस्टुले की अपनी केयर करें। तो आज हम जानेंगे कि आप फिस्टुलों की कैसे केयर कर सकते हैं, अच्छे से अपने फिस्टुले को कैसे लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं। तो फ्रेंड, सबसे पहले फिस्टुले को सोते समय आपको अपने सर के नीचे नहीं रखना है। इसका आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि आपका हाथ सर के नीचे ना जाए, क्योंकि फ्रेंड अगर आप सर का वेट अपने फिस्टुले पर रखेंगे, हाथ पे रखेंगे, तो आपका fistula कम काम करने लगेगा या बिल्कुल ही स्टॉप हो जाएगा। फ्रेंड, दूसरा इसका पॉइंट ये होता है कि आप इससे किसी बच्चे को अपने फिस्टुले वाले हाथ से किसी बच्चे को गोदी में ना उठाएं, क्योंकि फ्रेंड आप उसको अगर गोदी में उठाएंगे तो ऐसे में आप उसका वेट उठाएंगे और जब उसका वेट उठा रहे होंगे तो आपके फिस्टुले पे दबाव पड़ेगा, ऐसे में आपका fistula ख़राब हो सकता है या बंद हो सकता है। तीसरा पॉइंट फ्रेंड इसका ये रहेगा कि आपको अपने हाथ से कोई भी वेट वाली चीज़ नहीं उठानी है गलती से भी। अगर आप कोई भी वेट उठाते हैं, ज़्यादा वजन वाली चीज़ फिस्टुले वाले हाथ से उठाते हैं तो फ्रेंड आपका fistula ख़राब हो सकता है। बात का और ध्यान रखें कि अपने फिस्टुले वाले हाथ पे कभी भी बीपी का जो पट्टा होता है या बीपी वाला इंस्ट्रूमेंट होता है उसको ना लगाएं। गलती से भी फिस्टुले वाले हाथ में से बीपी ना लें। इससे क्या होगा कि जब आप बीपी का वो लगा इंस्ट्रूमेंट लगाएंगे, जब उसमें प्रेशर बनेगा तो इससे आपकी फिस्टुले की गति स्लो हो सकती है, आपका fistula बंद हो सकता है। और जो पांचवा और इसका मुख्य पॉइंट है वो ये है कि आपको फिस्टुले वाले हाथ में कोई भी किसी भी प्रकार का इंजेक्शन नहीं लेना है, ना ही अपने फिस्टुले वाले हाथ से किसी को ब्लड का सैंपल देना है। तो फ्रेंड इन चीज़ों का आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है, तभी आपका fistula अच्छे से रह पाएगा और एक डायलिसिस पे आप एक अच्छी लाइफ और लंबे समय तक जी पाएंगे अच्छी लाइफ। तो फ्रेंड आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। धन्यवाद फ्रेंड।